आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। बात करेंगे Fighter फिल्म के बारे में कि इस फिल्म का टोटल बिजनेस कितना हो चुका है, लाइफ टाइम क्या होगा, ये फिल्म कितनी बड़ी फ्लॉप साबित हुई है, क्यों फ्लॉप हुई है, इसी के बारे में हम बात करेंगे। सबसे बड़ा रीज़न दोस्तों कि इस फिल्म में जिस तरह से एक्शन दिखाए गए हैं, यानी कि एरियल एक्शन दिखाए गए हैं, तो ये आम जनता को फिल्म कनेक्ट नहीं हुई। और सिद्धार्थ आनंद ने भी इस बात को लेकर एक्सेप्ट किया कि 90% हमारे इंडिया में ऐसे लोग हैं जिन्होंने कभी फ्लाइट पे सफ़र ही नहीं किया है, एरोप्लेन को उन्होंने पास से नहीं देखा है। तो फिर अगर प्लेन का एक्शन सीक्वेंस हो तो उन्हें क्या समझ में आएगा? उनके लिए कहीं ना कहीं कुछ हद तक ये एलियन फिल्म है, उनको पता ही नहीं है इस फिल्म के बारे में। तो वैसा रीच नहीं मिला इस फिल्म को, ऑडियंस कनेक्ट नहीं हो पाई। और बिल्कुल मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि इस तरह की फिल्म अगर किसी फिल्म में थोड़ा सा हो, पाँच मिनट का सीक्वेंस हो, ए, ए, एरियल एक्शन हो, तो पब्लिक एक्सेप्ट कर लेती है। लेकिन पूरी फिल्म इसी के बारे में हो तो पब्लिक को समझ में नहीं आता है। पब्लिक को देसी कहानी पे मार धार आपको ग्राउंड पे देखनी है पब्लिक को, तब पब्लिक को मज़ा आता है। और इसका कलेक्शन इसीलिए गिर गया और ये फिल्म उस तरह से बिजनेस नहीं कर पाई। बात करते हैं इस, इस फिल्म के बारे में टोटल कितना बिजनेस हो गया है। तो मैं आपको बता दूं कि थर्सडे से लेके दोस्तों अगले थर्सडे तक, यानी आठ दिन का इसका फर्स्ट वीक था, और फर्स्ट वीक में इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस हो गया है दो सौ अंठावन करोड़। ओवरसीज से ये फिल्म सत्तर करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस की है और इंडिया में ये फिल्म ठीक ठाक कर रही है, लेकिन उम्मीद बहुत ज़्यादा था। ये फिल्म दोस्तों आज मुझे लगता है कि साढ़े चार करोड़ का बिजनेस करेगी अपने नौवें दिन, फ्राइडे, आज दूसरा फ्राइडे है, और आज ये फिल्म नौवें दिन साढ़े चार करोड़ का बिजनेस करेगी और नौ दिनों में टोटल इंडिया से हो जाएगा एक सौ तिरपन करोड़ पचास लाख। इसका लाइफ टाइम एक सौ नब्बे करोड़ के अंदर दोस्तों ख़त्म हो जाएगा नेट इंडिया से। और अगर ये एक सौ नब्बे करोड़ इंडिया से कर रही है तो मान के चले कि पंचानवे से सौ करोड़ का शेयर आएगा। अगर नब्बे करोड़ का भी शेयर आता है तो फिल्म मुझे नहीं लगता है कि इस फिल्म को ज़्यादा लॉस हुआ, लेकिन पेपर पे दोस्तों ये फिल्म फ्लॉप नज़र आएगी क्योंकि उस तरह से ये फिल्म बिजनेस नहीं कर पाई। नब्बे करोड़ का इंडिया से शेयर आएगा और ओवरसीज से दस बीस करोड़ का शेयर आएगा, तीस करोड़ का, यानी एक सौ तीस से एक सौ चालीस करोड़ इस फिल्म का शेयर आएगा। थ्रेटिकल बिजनेस होगा इस फिल्म का। बाकी ओ टी टी, नेटफ्लिक्स और बाकी चीज़ें मिला के ये फिल्म दो सौ करोड़ के करीब पहुंच जाएगी। लेकिन इस फिल्म का जो बजट है वो ढाई सौ करोड़ प्लस बताया जा रहा है। तो हो सकता है इस फिल्म को ज़्यादा नुकसान ना हो, कहीं और से रिकवरी करनी पड़े। लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे दोस्तों एक एवरेज सक्सेस हो सकता है कि माना जाए, लेकिन बहुत सारे लोगों की नज़र में ये फिल्म एक फ्लॉप फिल्म मानी जाएगी क्योंकि ढाई सौ करोड़ तीन सौ करोड़ की फिल्म अगर दो सौ करोड़ भी बिजनेस ना कर पाए दोस्तों, हम तीन सौ करोड़ की उम्मीद कर रहे थे, चार सौ करोड़ सोच रहे थे, और ये दो सौ करोड़ भी ना हो, और नहीं होगा दो सौ करोड़, एक सौ नब्बे करोड़ में इस फिल्म का लाइफ टाइम होगा, पैकअप हो जाएगा एक सौ नब्बे करोड़ में। दो सौ करोड़ नहीं कर पाएगी ये फिल्म। Fighter जैसी फिल्म, सिद्धार्थ आनंद की फिल्म जिनकी लास्ट पठान पाँच सौ करोड़ का बिजनेस की, तो पब्लिक आज दोस्तों बहुत ज़्यादा एक्टिव है और पब्लिक आज समझ जाती है कि कौन सी फिल्म हिट है, फ्लॉप है, कितना फिल्म, फिल्म का बिजनेस हुआ, कितना शेयर हुआ। आज के वक्त पे पब्लिक ही दोस्तों क्रिटिक है, अगर हम ये कहें तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। पब्लिक पहले दिन का पहला शो समाप्त होते ही डिसाइड कर लेती है कि भाई इस फिल्म को देखना है या नहीं देखना है। यही इस फिल्म के साथ हुआ। ओपनिंग इस फिल्म की वैसी नहीं लगी जितना इस फिल्म को उठना चाहिए। छब्बीस जनवरी को नहीं उठा और सैटरडे संडे ये फिल्म नहीं उठ पाई और मंडे से ये फिल्म क्रैश कर गई और फ्राइडे को आज तो ये फिल्म और भी ज़्यादा गिर गई है। तो एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे करोड़ इसका लाइफ टाइम होगा। ओवरसीज में ठीक ठाक बिजनेस है सत्तर करोड़ का। अब देखते हैं कि इसका लाइफ टाइम क्या वर्ल्ड वाइड साढ़े तीन सौ करोड़ होगा, क्या लगता है आपको, कमेंट करके बताएं। और देखते रहें FF NEWS, जो भी अपडेट होगा मैं आपको बताऊंगा। I think मुझे लगता है कि तीन सौ करोड़ तीन सौ बीस करोड़ इसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस होगा, जो कि कहीं ना कहीं बहुत बड़ा झटका दिया है मेकर्स को। आप देखते रहे FF NEWS, सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें बॉक्स ऑफिस की सही जानकारी के लिए। Take care.